तो हेलो गाइज, वेलकम तो क्लारियन कम्प्यूटर्स, आज हम आपके लिए लेकिया है एक 6 लाक का एप्रोक्स प्राइस का PC, जिसमें हम लोगों ने RTS 4090 यूज़ किया है, कूलर मास्टर का हैफ 700 TAS उस किया है, और सबसे बेस्ट इस इंडिया का फर्स्ट OLED मोनिटर 27-inch LG का हमने यूज़ किया है, तो चलिए हम इसको अज PC को इसको बिल्ड करते हैं, और अगर आपको ऐसे PC के बारे में वीडियो देखने है या जानकारी चाहिए होगी, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करतें, ताकि आपको करेंट नोटिफिकेशन समय सा मिलते रहें, तो चलिए शुरू करते हैं, यह PC बिल्ड तो सबसे पहले बात करते हैं, प्रोहेसर की, जो कि वह PC का सबसे में चीज़, तो हमने इसमें यूज किया है, इंटल का Core i9-3900 की CPU, जो कि एक perfectly unlocked CPU है, और one of the best CPUs है, for gaming, editing and all purposes, उसके बाद बाद आता है, मादरबोर्ड का, जिसमें हमने यूज किया है, Asus का ROG Strix, Z790E Gaming Wi-Fi, जो कि एक DDR5 मादरबोर्ड है, with all ports and time jump, सब है इसमें, इसमें ऐसा कोई चीज नहीं है, यह मादरबोर्ड में जो आपको नहीं मिलेगा, आपको सारे items, सारे specs, इसमें मिल जाएंगे, RAM के लिए हमने यूज किया है, Gskill का Trident G5, जो कि है, 16 GB का 2 स्टिक्स हमने यूज किया, 7200 MHz का स्पीड है, यह RAM का, जो कि बहुत ज्यादा स्पीड है, और हम लोग ने इसमें GPU तो यूज किया है, जो आपको पताई बताई दिया हमने पहले की, Streaks का 4090, जो कि अभी one of the best GPUs है, कूलर के लिए हम लोग ने यूज किया है, Ryujin 360 ARGB Streaks का कूलर, जिसमें जिसकी सबसे में स्पेशालिटी है, कि इसमें आप डिस्प्ले में एनिमेशन या वीडियो कुछ भी जिया, यह फाइल चला सकते हैं, जो कि बहुत खूल दिकाता सिस्टम को, और मॉनिटर का हम लें यूज किया है, यह 27 इंच का OLED मॉनिटर, जो कि इंडिया का फर्स मॉनिटर है, इसके बारे में हम लोग आपको आगे बताएंगे वीडियो में, केस पे हम लोग ने यूज किया है, कूलर मास्टर का है, हैफ 700 बर्सर कर, जो कि बहुत बड़ा और बहुत ही भारी केस है, जिसको उठाने के लिए हम लोग तीन बंदे लगे ते हैं, उतारने के लिए भी तीन बंदे ही लगेंगे, और इस भारी जिप्यू को सपोर्ट देने के लिए, और पावर देने के लिए, पहले सपोर्ट काई बताते हैं, हम लोग ने यूज किया रोजी हर्कलक्स जिप्यू ओल्डर, जो कि इसका वजन सहय लेगा, और इस जिप्यू को और पूरे PC बिल्ड को पावर देने के लिए, हमने यूज किया है, आरोजी थौर 1200 वाट प्लैटिनम 2 मॉडल, जो कि इसको पावर देने के लिए, और जो कि इसको पावर देने के लिए, जो कि एक 2TB NVMe SSD है, और अभी one of the fastest SSD है, और peripherals में हम लोग नहीं, यह माउज और कीबोर्ड है, माउज है यह आपका Glorious का मॉडल O-, जो कि एक बहुत लाइट माउज है, और कीबोर्ड में हमने यूज किया है, और कीबोर्ड के लिए हमने यूज किया है, जो कि एक बहुत लाइट में हमने यूज किया है, जो कि एक बहुत लाइट में हमने यूज किया है, तो यह था हमारा 6 लाइट रुपय का PC बिल्ड, बहुत high-end PC बिल्ड है, तो अगर ऐसे वीडियो आपको अगर और देखने पसंद है, तो आप हमें यूट्यूब पे सब्सक्राइब करें, हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स, इंस्टाग्राम, फेजूप पे आपने को फॉलो कर लीजिए, जिसमें वहाँ पे हम लोग गीवावेज, ओफर्स, पोस्ट करते रहते हैं, तो आपको इंफॉर्मेशन उसके मिलती रहेगी, थैंक्यू,